Hello guys, hello all of you. हम आपको NCERT CLASS 11 की COMPUTER SCIENCE करा रहे हैं। आपका COMPUTER SCIENCE और आईपी दोनों साथ साथ चल रहे हैं। अगर आप आईपी देखना चाहते हैं तो आप उसको देख सकते हैं, आईपी वीडियो को प्लेलिस्ट में आपको सभी मिल जाएँगे, आप जो भी चाहें देख सकते हैं। COMPUTER SCIENCE के हमारे फोर्थ चैप्टर कंप्लीट हो चुके हैं। हम आज फिफ्थ चैप्टर स्टार्ट कर रहे हैं, GETTING STARTED WITH PYTHON। ठीक है, PYTHON यहाँ से आपका स्टार्ट होता है। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। इंट्रोडक्शन टू PYTHON, PYTHON का इंट्रोडक्शन देख लेते हैं। We have written algorithm for different problem in chapter four. Chapter fourth में हमने क्या देखा था कि अलग-अलग प्रॉब्लम के लिए हम किस तरह से एल्गोरिथम को डिजाइन करते हैं, लिखते हैं। Let us how move to step further and create program. उसके बाद में हम किस तरह से प्रोग्राम क्रिएट करेंगे, एल्गो लिखने के बाद में हम उसकी हेल्प से प्रोग्राम क्रिएट करेंगे। Any version of PYTHON 3, ठीक है, PYTHON का अगर अभी आप वीडियो देख रहे हैं तो PYTHON के लेटेस्ट वर्जन अवेलेबल होंगे इसकी साइड में, आप देख लीजिएगा। ठीक है, जब ये बुक छापी गई होगी तब ये थ्री, PYTHON 3 का एग्जाम्पल यहाँ पे दिया गया है, वर्जन 3 दिया गया है, लेकिन अब वर्जन दूसरे आपको मिलेंगे, अपडेटेड मिलेंगे। But before learning about PYTHON programming language, let us understand what is the programming language and how to work. ठीक है, कह रहे हैं कि हम प्रोग्रामिंग लैंग्वेज को करें, प्रोग्रामिंग लैंग्वेज हम सीखें, उससे पहले हमें ये सीखना होगा कि प्रोग्रामिंग लैंग्वेज होती क्या है और ये काम कैसे करती है। An ordered set of instruction, एक ऑर्डर्ड में सेट ऑफ इंस्ट्रक्शंस जो होते हैं आपके, ठीक है, set of instruction to be executed by the computer, जिन्हें कंप्यूटर के द्वारा एग्जीक्यूट किया जाता है। To carry out the specific task, एक खास उद्देश्य के लिए, खास वर्क के लिए, is called program, उन्हें प्रोग्राम कहा जाता है। And the language use to specify this set of instruction to be computer called programming language. जिस लैंग्वेज में प्रोग्राम लिखे गए हैं उन्हें कंप्यूटर लैंग्वेज कहा जाता है, प्रोग्रामिंग लैंग्वेज कहते हैं उसे। As we know that computer understand the language of zeros and one, जैसा कि हम सभी जानते हैं कि जो कंप्यूटर हमारा है वो जीरोज एंड वन समझता है। जीरो और वन जो कंप्यूटर की लैंग्वेज है, मशीन लैंग्वेज जो कहलाती है या फिर लो लेवल लैंग्वेज कहलाती है, ठीक है, जिसे कंप्यूटर समझ सकता है। कंप्यूटर में आप चाहें जो कुछ भी लिखते रहिए, कंप्यूटर सिर्फ जीरो और वन को ही समझेगा। However, it is difficult to human to write and comprehend instruction using zeros and ones, ठीक है, लेकिन ये ह्यूमन बीइंग के लिए बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट टास्क है, बहुत मुश्किल है, डिफिकल्ट है कि वो जीरो या वन को समझें और उसमें इंस्ट्रक्शंस को लिखें। This led to be Advent to high level language, इसी के लिए हाई लेवल प्रोग्रामिंग लैंग्वेज को बनाया गया। हाई लेवल प्रोग्रामिंग लैंग्वेज का इन्वेंशन हुआ, जैसे कि लाइक PYTHON आपकी होगी, C plus plus, Visual Basic और P H P, Java, that are easier to manage by human. ये एक ऐसी लैंग्वेज है जिन्हें कि आसानी से ह्यूमन के द्वारा मैनेज किया जा सकता है, ठीक है। इनके अलावा बहुत सारी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज हैं, यहाँ पे कुछ एग्जाम्पल आपको दिए गए हैं, but are not directly understood by the computer. लेकिन ये जो, जो सारी लैंग्वेज है इन्हें कंप्यूटर के द्वारा डायरेक्टली नहीं समझा जा सकता है। A program written in high level language is called source code. जो प्रोग्राम आपका हाई लेवल लैंग्वेज में लिखा होगा वो क्या कहलाएगा, वो सोर्स कोड कहलाएगा। रिकॉल फ्रॉम चैप्टर 1, जिसे कि हम चैप्टर 1 में पढ़ चुके हैं ऑलरेडी, ठीक है। That language translator, language translator अगर आपने चैप्टर 1 देखा है इसका तो आपको याद होगा कि हम, अ, चैप्टर 1 में ही ट्रांसलेटर और कंपाइलर के बारे में पढ़ चुके हैं कि ट्रांसलेटर क्या होते हैं, जैसे कंपाइलर और इंटरप्रीटर, ठीक है, जिसकी मदद से, अ, कंप्यूटर, हाँ, अप-, अपनी भाषा में लैंग्वेज को ट्रांसलेट करके समझता है। आर नीड टू ट्रांसलेट, इसकी आवश्यकता होती है ट्रांसलेट करने के लिए the source code into machine language. Source code को मशीन लैंग्वेज में ट्रांसलेट करने के लिए हमें कंपाइलर और इंटरप्रीटर की आवश्यकता होती है। PYTHON use in interpreter, PYTHON जो है इंटरप्रीटर का इस्तेमाल करता है to convert the instruction into machine language. उन लैंग्वेज, जो मशीन लैंग्वेज में इंस्ट्रक्शन को कन्वर्ट करने के लिए PYTHON इस्तेमाल करता है इंटरप्रीटर का, so that it can be understood by computer, ताकि कंप्यूटर उसे समझ सके। An interpreter process the program statement one by one. जो इंटरप्रीटर होता है वो प्रोग्राम, अ, जो आपके, अ, जो भी आपके प्रोग्राम है, इंस्ट्रक्शंस हैं, उन्हें प्रोसेस करता है स्टेप बाय स्टेप, ठीक है, वन बाय वन स्टेप में इसे ये प्रोसेस करता है, ट्रांसलेट करता है। ट्रांसलेटिंग एंड देन एग्जीक्यूट, उसके बाद वो उसे एग्जीक्यूट करता है। द प्रोसेस इज कंटिन्यूड, ये प्रोसेस कंटिन्यूड रहता है until the error is encountered, जब तक कि उसे, अ, अ, कोई एरर नहीं मिल जाती, जब तक उसे एरर नहीं मिलेगी वो कंटिन्यू काम करेगा, इनकाउंटर्ड वो काम करता रहेगा, या फिर whole program is executed successfully, और एरर नहीं मिलेगी तो पूरे प्रोग्राम को सक्सेसफुली आपका एग्जीक्यूट कर देगा। इन बोथ द केस, इन दोनों ही कंडीशन में प्रोग्राम एग्जीक्यूशन विल स्टॉप, ठीक है, इन दोनों कंडीशन में प्रोग्राम क्या होगा, स्टॉप हो जाएगा। अगर एरर मिलती है तो प्रोग्राम वहाँ रुक जाएगा, आपको एरर बताएगा। एरर नहीं मिलती है तो प्रोग्राम पूरी तरह सक्सेसफुली एग्जीक्यूट होके वो स्टॉप हो जाएगा। On the Contrary compiler translate the entire source code. जो कंपाइलर क्या काम करता है, अभी हमने इंटरप्रीटर देखा कि वो वन बाय वन ट्रांसलेट करता है, लेकिन वही कंपाइलर क्या करता है, वो पूरे सोर्स कोड को एक बार में ही ट्रांसलेट कर देता है, ठीक है। एज होल पूरे सोर्स कोड को into the object code, object code में आफ्टर स्कैनिंग होल प्रोग्राम, उसके बाद वो पूरे प्रोग्राम स्कैन करता है। इट जनरेट एरर, उसे कोई एरर मिलती है तो वो एरर मैसेज आपको दे देता है। इफ एनी, यदि कोई भी एरर मैसेज है तो उसे वो दे देता है। अब फर्दर ऑफ PYTHON, इसके बाद हम PYTHON के बारे में अगर हम बात करें तो PYTHON के कुछ फीचर हैं, ठीक है। PYTHON के फीचर्स के बारे में हम बात करने वाले हैं यहाँ पे। फीचर पहला पॉइंट आपका है PYTHON is a high level language. PYTHON जो है आपकी क्या है, हाई लेवल लैंग्वेज है, ठीक है। It is a free and open source, ये फ्री है और ओपन सोर्स है, ठीक है। दोनों चीजें आप याद रखिएगा, एग्जाम में ऐसी शॉर्ट क्वेश्चन बन जाएंगे एक एक लाइन के, ठीक है। तो PYTHON जो है वो आपकी हाई लेवल लैंग्वेज है, हाई लेवल लैंग्वेज है और क्या है, ये फ्री है और ओपन सोर्स है। It is an interpreter language, ये एक इंटरप्रेटेड लैंग्वेज है। PYTHON program are executed by the interpreter, क्योंकि जो PYTHON के प्रोग्राम होते हैं वो इंटरप्रीटर के द्वारा एग्जीक्यूट किए जाते हैं। PYTHON program are easy to understand, PYTHON program को आसानी से समझा जा सकता है। As they have a clearly defined syntax and relatively simple structure, ठीक है, क्योंकि इसका सिंटैक्स जो होगा वो क्लियरली डिफाइंड होता है और इसका जो स्ट्रक्चर है वो सिंपल होता है। PYTHON is case sensitive, PYTHON जो आपका है वो क्या है, केस सेंसिटिव है। जैसे कि नंबर, आपने यहाँ पे कैपिटल लेटर में एक नंबर लिखा है और यहीं आपने दूसरी तरफ स्मॉल लेटर में नंबर लिखा है, ठीक है। तो are not same in PYTHON, तो ये दोनों ही PYTHON के लिए सेम नहीं होंगे, दोनों ही कंडीशन PYTHON के लिए अलग-अलग होंगी। PYTHON is portable and platform independent, PYTHON जो आपकी है वो पोर्टेबल है, ठीक है, और प्लेटफॉर्म इंडिपेंडेंट लैंग्वेज है। Means it is run on various operating system. इसका मतलब है कि ये जो आपका PYTHON है वो बहुत सारे सिस्टम पर, ऑपरेटिंग सिस्टम पर ये रन हो सकता है। एंड हार्डवेयर प्लेटफॉर्म और दूसरे दूसरे अलग-अलग हार्डवेयर प्लेटफॉर्म पर भी। PYTHON has a rich library, जो PYTHON है इसकी बहुत ही रिच लाइब्रेरी है ऑफ प्री डिफाइंड फंक्शन, इसके प्री डिफाइंड फंक्शन है। PYTHON is also help in web development, जो PYTHON है वो आपकी मदद करती है वेब डेवलपमेंट में। Many popular web services and applications are built using PYTHON, जो PYTHON है वो बहुत सारी सर्विसेज और एप्लीकेशन को इस्तेमाल करता है जो बिल्ट इन है पहले से ही PYTHON में। PYTHON यूजेस इंडिपेंडेंट, PYTHON जो है PYTHON आपकी इंडिपेंडेंट PYTHON इस्तेमाल करता है, इंडेंटेशन का इस्तेमाल करता है एक तो PYTHON, और PYTHON ब्लॉक्स और नेस्टेड ब्लॉक का इस्तेमाल करता है, ठीक है। ये आप याद रखेंगे जो PYTHON है वो यूज करता है इंडेंटेशन, इंडेंटेशन का यूज करता है और ब्लॉक्स का यूज करता है और नेस्टेड ब्लॉक्स का इस्तेमाल कर, ठीक है। तो ये तीनों कीवर्ड आपको याद रखने चाहिए, इंडेंटेशन, ब्लॉक और nested block. Working with PYTHON, अब PYTHON के साथ हम वर्क कैसे करेंगे, PYTHON के साथ हम काम कैसे करेंगे। To write and run execute, run को ही हम एग्जीक्यूट कहते हैं। आप PYTHON प्रोग्राम, PYTHON प्रोग्राम को लिखना और उसे रन कराना, एग्जीक्यूट कराना। We need to be, have a PYTHON interpreter, इसके लिए हमें किसकी आवश्यकता होती है, PYTHON इंटरप्रीटर की आवश्यकता होगी। इंस्टॉल ऑन our computer, जो कि हमारे कंप्यूटर में इंस्टॉल होना चाहिए, या फिर we can use any online PYTHON interpreter, या हम PYTHON किसी भी ऑनलाइन PYTHON इंटरप्रीटर का इस्तेमाल कर सकते हैं, ठीक है। The interpreter is also called PYTHON shell, जो PYTHON इंटरप्रीटर है इसे PYTHON शेल भी कहा जाता है। A simple screen, screen of PYTHON interpreter, आपकी जो PYTHON इंटरप्रीटर की सिंपल स्क्रीन होती है वो यहाँ पे आपको दिखाई गई है। ये PYTHON इंटरप्रीटर की स्क्रीन है आपकी। इन अबव स्क्रीन, ये जो आप स्क्रीन देख रहे हैं, ठीक है, आ सिंबल, ये जो आपको सिंबल दिखाई दे रहे हैं थ्री ग्रेटर देन के सिंगल सिंबल जो आपको दिखाई दे रहे हैं, एंगल ब्रैकेट भी इसे कहते हैं, PYTHON प्रॉम्प्ट, इसे क्या कहा जाता है, PYTHON प्रॉम्प्ट कहा जाता है, ठीक है। ये जो आपको तीन आपको ग्रेटर देन सिंबल दिख रहे हैं, इनको PYTHON प्रॉम्प्ट कहा जाता है। विच इंडिकेट, ये क्या इंडिकेट करते हैं, that the interpreter is ready to take instructions, कि जो आपका इंटरप्रीटर है वो रेडी है इंस्ट्रक्शन को लेने के लिए। वी कैन टाइप कमांड, हम कमांड को टाइप कर सकते हैं और स्टेटमेंट, स्टेटमेंट लिख सकते हैं ऑन दिस प्रॉम्प्ट, इस प्रॉम्प्ट के ऊपर to execute them using the PYTHON interpreter, PYTHON interpreter का इस्तेमाल करते हुए। एग्जीक्यूशन मोड, अब एग्जीक्यूशन मोड क्या हो सकते हैं, there are two way to use the PYTHON interpreter. PYTHON interpreter को इस्तेमाल करने के दो तरीके हो सकते हैं, ठीक है। एक आपका हो सकता है इंटरैक्टिव मोड और दूसरा हो सकता है आपका स्क्रिप्ट मोड, ठीक है। ये दो तरीके हो सकते हैं। इंटरैक्टिव मोड अलाउ एग्जीक्यूशन, जो इंटरैक्टिव मोड आपका है वो अलाउ करता है, परमिशन देखता है, देता है एग्जीक्यूशन के लिए ऑफ इंडिविजुअल स्टेटमेंट, एक इंडिविजुअल स्टेटमेंट के लिए, और वेयर इज स्क्रिप्ट मोड, वहीं पे जो आपका स्क्रिप्ट मोड होता है, ठीक है, allow us to write more than one instruction. Script mode में आप एक से ज्यादा इंस्ट्रक्शन लिख सकते हैं in a file called PYTHON source code file, file आप बना सकते हैं जिसे कि PYTHON सोर्स कोड फाइल कहलाएगी ये, that can be execute, file बना के आप उसे सोर्स कोड की फाइल को एग्जीक्यूट करा सकते हैं। और इट, जो आपका इंटरैक्टिव मोड है, to work in the interactive mode We can simply type the Python statement, हम इसमें सिंपल से PYTHON स्टेटमेंट को लिख सकते हैं ऑन द प्रॉम्प्ट के ऊपर, डायरेक्टली हम लिख सकते हैं प्रॉम्प्ट पे। As soon as we press enter, जैसे ही हम इंटर प्रेस करेंगे द इंटरप्रीटर एग्जीक्यूट, जो इंटरप्रीटर हमारा है एग्जीक्यूट कर देगा द स्टेटमेंट को, ठीक है, एंड डिस्प्ले रिजल्ट, और हमारा रिजल्ट यहाँ पे डिस्प्ले हो जाएगा, जैसे कि ये आपका इंटरेक्टिव मोड है, ठीक है। यहाँ पे आपने जैसे ही अपने प्रॉम्प्ट के ऊपर वन प्लस टू लिखा, ठीक है, वन प्लस टू को आपने जैसे इंटर दबाया तो आपको थ्री आपका रिजल्ट मिल गया। वहीं दूसरी फिर आपने लिखा फोर माइनस टू, यहाँ पे आप जैसे फोर, फोर माइनस टू लिख रहे हैं, फोर माइनस टू आपने किया, जैसे ही आपने इंटर किया वैसे ही आपको रिजल्ट क्या मिल गया, टू आपको रिजल्ट डिस्प्ले हो गया, ठीक है। फिर आप प्रॉम्प्ट के ऊपर गए वापस से, वापस से आप प्रॉम्प्ट के ऊपर चले जाते हैं ऐसे। यहाँ पे अगर आप हेलो वर्ड लिखते हैं, हेलो लिख देते हैं, ठीक है, जैसे ही आपने हेलो लिख के इंटर दबाएँगे आप, तब क्या होगा आपका हेलो आपका नीचे डिस्प्ले हो जाएगा। या आपको इसको जोड़ना है, ज्वाइंट करना है, तो यहाँ पे जैसे यहाँ पे लिखा है हेलो प्लस वर्ड लिखा है, तो इसने जैसे आप इंटर करेंगे तो हेलो वर्ड साथ में ज्वाइंट करके आपको दे देगा, ठीक है। Working in the interactive mode, इस तरह से हम इंटरेक्टिव मोड के साथ वर्क कर सकते हैं, इन कन्वीनियंटली आसानी से कर सकते हैं। For the testing single line code, single line code को हम इसमें टेस्ट कर सकते हैं। फॉर इंस्टेंट एग्जीक्यूशन, हम एग्जीक्यूट करा सकते हैं सिंगल लाइन के कोड को। But in the interactive mode, लेकिन जो हमारा इंटरेक्टिव मोड होता है, we can not save statement, ये स्टेटमेंट को सेव नहीं कर सकता, ठीक है। याद रखिए कि जो हमारा इंटरेक्टिव मोड है वो आपके स्टेटमेंट को सेव नहीं कर सकता। फॉर द फर्दर यूज, ठीक है, आप उससे बाद में इस्तेमाल नहीं कर सकते हैं। And we have retype the statement to run them again, अगर आपको दोबारा रन कराना है तो आपको फिर से दोबारा इसे टाइप करना होगा। वहीं पे दूसरी तरफ आपका जो स्क्रिप्ट मोड है ये क्या काम करेगा, in the script mode, script mode के अंदर we can write a PYTHON program, हम एक PYTHON प्रोग्राम लिख सकते हैं। इन द फाइल, फाइल में लिख सकते हैं, सेव करा सकते हैं इसे, सेव it, इसे सेव करा सकते हैं लिखकर। एंड देन यूज द, फिर हम इसे फर्दर इस्तेमाल कर सकते हैं, एग्जीक्यूट करा सकते हैं, एग्जीक्यूट कराने के बाद इसे एग्जीक्यूट करा सकते हैं। PYTHON script are saved as a file, file जो PYTHON का जो स्क्रिप्ट मोड है वो सेव आपकी फाइल को सेव कर लेगा। वेयर जो आपका फाइल नेम है हैज एक्सटेंशन, फाइल नेम का जो एक्सटेंशन क्या होता है डॉट पी वाई, PYTHON की फाइल का एक्सटेंशन आपका हुआ dot P Y by default, ये आपका बाय डिफॉल्ट होता है। The PYTHON script are saved in the PYTHON, PYTHON जो आपने इंस्टॉल कर रखा है फोल्डर उसमें उसका PYTHON की आपकी फाइल से आपकी सेव हो जाएँगी इंस्टॉलेशन फोल्डर के अंदर। टू एग्जीक्यूट द स्क्रिप्ट, आप इसकी इसे स्क्रिप्ट मोड पे एग्जीक्यूट करा सकते हैं। We can either और आप जब भी चाहें इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। आपको बार बार टाइप करने की ज़रूरत नहीं होगी। टाइप द फ़ाइल नेम, यहाँ पे देखिए फ़र्स्ट में type the file name, file name आप टाइप करते हैं अलॉन्ग विद द पाथ, ठीक है, पाथ में एट द प्रॉम्प्ट, प्रॉम्प्ट के अंदर example if the name of the file is, अगर आपने फ़ाइल का नाम रखा है जैसे prog five one point dot P Y, ये इसका एक्सटेंशन हो गया, पूरा नाम हो गया फ़ाइल का। We type prompt five prog five और वन डॉट पी वाई, इस तरह दूसरा आपने नाम लिख लिया, इस तरह से आपने कुछ भी टाइप कर लिया। ये आप कुछ भी लिख सकते हैं, इन्होंने एग्जाम्पल जैसे एग्जाम्पल दिए हैं। We can otherwise open the program directly from the I D L E, I D L E जो आपका है इसमें हम डायरेक्टली प्रोग्राम को क्या कर सकते हैं, खोल सकते हैं, ओपन कर सकते हैं। While working in the script mode, जब हम वर्किंग कर रहे होते हैं, काम कर रहे होते हैं स्क्रिप्ट मोड के अंदर, after saving a file, file save करने के बाद क्लिक रन, रन पे हम क्लिक करेंगे और रन मॉड्यूल पे फ्रॉम द मेन्यू, मेन्यू में जाके, ठीक है, इसको हम रन करा सकते हैं अपनी फाइल को, जैसे कि यहाँ पे आपको दिखाया गया है। द आउटपुट अपीयर, और आपको क्या होगा, आपको आउटपुट जो है सेल पर डिस्प्ले हो जाएगा। राइट अ प्रोग्राम, यहाँ पे एक छोटा सा प्रोग्राम आपको दिया गया है। Write a program to show print statement in script mode. अब आपको एक छोटा सा प्रोग्राम लिखना है जिसको कि हमें प्रिंट करा रहे हैं स्टेटमेंट को स्क्रिप्ट मोड के अंदर, ठीक है। जैसे कि यहाँ पे प्रिंट कराया है आपने सेव अर्थ, सेव अर्थ किया, फिर प्रिंट प्रेजेंट, और यहाँ पे प्रिजर्व, प्रिजर्व फ्यूचर, फ्यूचर को प्रिजर्व करने के लिए सेव अर्थ किया यहाँ पे, ठीक है। अब हमने क्या किया, रन पर गए, रन के बाद रन मॉड्यूल एफ फाइव कर दीजिए आप, या फिर रन रन मॉड्यूल कर दीजिए, कुछ भी कर दीजिए, ठीक है। जैसे आप इसको रन कराएँगे तो आप रन कराते हैं तो देखिए यहाँ पे आपका जो रिजल्ट है वो डिस्प्ले हो गया, सेव अर्थ हो गया और प्रिजर्व फ्यूचर, ठीक है, फ्यूचर को बचाओ, अर्थ बचाओ और फ्यूचर बचाओ, ठीक है। आई होप ये आपको दोनों मोड समझ में आए होंगे। अब यहाँ पे PYTHON के कीवर्ड कुछ दिए गए हैं, ठीक है, इनको देख लेते हैं। Keyword are reserve word, keyword क्या होते हैं, कीवर्ड कुछ भी नहीं है, ये रिजर्व वर्ड होते हैं, ठीक है। Each keyword has a specific meaning in PYTHON interpreter. हर एक कीवर्ड की PYTHON इंटरप्रीटर के लिए एक खास मीनिंग होती है, एक खास मतलब होता है। And we can use a keyword in our program से only for the purpose for which it has been defined. PYTHON is case sensitive. PYTHON जो है वो केस सेंसिटिव आपकी लैंग्वेज है, ये आप ध्यान रखिए। PYTHON कैसी है, केस सेंसिटिव है।
चलिए यहाँ कीवर्ड देख लीजिए आप, जैसे यहाँ पे फॉल्स लिखा हुआ है, ठीक है, नन लिखा हुआ है। नन और फॉल्स में क्या, यहाँ पे आपको तीन कीवर्ड मिलेंगे, नन, फॉल्स और ट्रू, ठीक है। इसमें पहला लेटर इसका कैपिटल है, बाकी सब स्मॉल है, ये ऐसे ही रहेंगे, ठीक है, नन, फॉल्स और ट्रू। बाकी आपकी क्लास ये कंटिन्यू है, फाइनली, फॉर, is, ठीक है। यहाँ पे बहुत सारे रिटर्न है, ट्राई है, बहुत सारे आपको कीवर्ड दिए गए हैं। End, as, assert, break, def, del, elif, else के लिए इस्तेमाल होता है elif, else, except, from, global, if, import, in, ठीक है, नॉट और पास, रेज, वाइल, विद और एल्ड, ठीक है। ये सारे नॉन लोकल, ये सब क्या है आपके, ये सब आपके कीवर्ड हैं। यहाँ इन कीवर्ड को आप याद, याद करने की कोशिश करिएगा। अब आइडेंटिफायर, इसका लास्ट टॉपिक और ले लेते हैं आइडेंटिफायर, ठीक है, फिर वीडियो को स्टॉप करेंगे। In programming language, programming language के अंदर identifier are name used to identify a variable. जो आइडेंटिफायर जो आपके नेम होते हैं प्रोग्रामिंग के अंदर, ये आइडेंटिफाई करते हैं वेरिएबल को, फंक्शन को और other identity in program. Program के अंदर जो भी दूसरी चीजें होती हैं उन्हें आइडेंटिफाई करने के लिए होते हैं, ठीक है। The rules of meaning, जो रूल्स ऑफ नेमिंग, नेमिंग का जो रूल्स, रूल्स होते हैं कुछ इनके, आइडेंटिफायर इन PYTHON, PYTHON के अंदर जो आइडेंटिफायर होते हैं हम इन्हें किस किस तरह से आइडेंटिफाई कर सकते हैं, ठीक है। तो क्या हम इसमें कर सकते हैं आइडेंटिफायर के लिए और क्या नहीं कर सकते हैं, ये आप देख लीजिए रूल्स के अंदर क्या हम इस्तेमाल कर सकते हैं और क्या नहीं कर सकते हैं। तो पहला यहाँ बताया गया है the name should begin with an upper case, जो हमारा नाम है वो हम स्टार्ट कर सकते हैं, ठीक है, स्टार्ट कर सकते हैं अपर केस से या फिर लोअर केस अल्फाबेट से कर सकते हैं, और हम अंडरस्कोर साइन का इस्तेमाल कर सकते हैं, अंडरस्कोर का भी इस्तेमाल हम कर सकते हैं। This may be allow by any combination of character, हम करेक्टर का कोई भी कॉम्बिनेशन बना सकते हैं, जैसे कि यहाँ पर दिया गया है आपको कॉम्बिनेशन, ठीक है, जीरो से नाइन, जीरो टू नाइन हम नंबर ले सकते हैं। कैपिटल में ए से जेड तक अल्फाबेट ले सकते हैं, स्मॉल में ए से जेड तक अल्फाबेट ले सकते हैं, अंडरस्कोर ले सकते हैं। This identifier can not be start with digit, लेकिन ये जो आइडेंटिफायर हैं वे डिजिट से आपके स्टार्ट नहीं होंगे, ठीक है। ये जो आइडेंटिफायर आपके जितने भी हैं वो डिजिट से स्टार्ट नहीं होंगे, ये आप ध्यान रखिएगा कि identifier can not start with digit, digit से ये स्टार्ट नहीं होंगे। It can be any length, इनकी कोई लेंथ हो सकती है, ठीक है, आप कोई भी लेंथ रख सकते हैं। However it is Preferred to the keep it short and meaningful, जो कि शॉर्ट हो और मीनिंगफुल हो, ठीक है। ऐसा नहीं कुछ भी रख लें, आप मीनिंगफुल नाम रखिए अपनी आइडेंटिफायर का। It should not be keyword, ये कोई कीवर्ड नहीं है, ठीक है, या रिजर्व वर्ड, रिजर्व वर्ड भी नहीं है, ठीक है, ये कोई कीवर्ड या रिजर्व वर्ड नहीं है जो कि टेबल में दिए हैं। We can not use special symbol, आप इसमें स्पेशल सिंबल का इस्तेमाल नहीं कर सकते हैं, ठीक है। ये सिंबल दिए इनमें से कोई भी स्पेशल सिंबल का, स्पेशल सिंबल का आप इस्तेमाल इनमें नहीं कर सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल जैसे कि to define the average of marks obtained by student in three subject, तीन सब्जेक्ट के बच्चों के आपको एवरेज मार्क्स निकालने हैं। वी कैन चूज आइडेंटिफायर, यहाँ पे आइडेंटिफायर्स का इस्तेमाल किया है जैसे आपने आ, कर सकते हैं मार्क्स वन, मार्क्स टू और मार्क्स थ्री, ठीक है। मार्क्स वन, मार्क्स थ्री और मार्क्स टू, मार्क्स थ्री नाम का आइडेंटिफायर हमने लिया। एंड एवरेज के लिए ए वी जी लिया, रेदर देन ए बी सी डी हम लिखें उसकी जगह हमने इस तरह से ले लिया, ठीक है। Average equal to marks one plus marks two plus marks three plus करके हमें तीन सब्जेक्ट थे, तीन से हमने डिवाइड कर दिया, ठीक है, फॉर्मूला अप्लाई किया, तीन से डिवाइड कर दिया। Similarly the calculate the area of the rectangle, इसी तरह से हम कैलकुलेट कर सकते हैं, रेक्टेंगल का एरिया, एरिया कैलकुलेट कर सकते हैं। We can use identifier, identifier का इस्तेमाल करते हुए सच एरिया, एरिया हमने लिया, लेंथ लिया, विड्थ ली, ठीक है, इंस्टीड ऑफ सिंगल अल्फाबेट, ताकि हम सिंगल अल्फाबेट लेते हैं उसकी जगह हमने पूरा लिख लिया, मीनिंगफुल हमने ले लिया ताकि हमें समझ में आए कि हम क्या कर रहे हैं, ठीक है। एरिया ले लिया, लेंथ और विड्थ ले ली, area equal to length multiply by width किया, ठीक है, लेंथ मल्टीप्लाई बाय विड्थ करके इसमें हमने एरिया नाम के आइडेंटिफायर में से सेव कर लिया, ठीक है। आई होप ये आपको समझ में आए होंगे। नेक्स्ट हमारा है वेरिएबल, इस वीडियो को हम यहीं तक रखते हैं। वेरिएबल से आप नेक्स्ट वीडियो में देखिएगा। Thank you all of you, thank you for watching. अगर आपको पसंद आए तो मेरा चैनल आप सब्सक्राइब करिए।